स्टेप आईगे अपनी एट चेक फॉर डिफ्लेक्शन चेक फॉर डिफ्लेक्शन इसके लिए यह आया और जो अपना एलपोंट डी जो पर ने कैलकुलेट करा है वो आएगा 53 00 डवाइड़ वाइड़ बाइड़ त्री फिफिटी यह आया फिफिटीन पॉइंट वन फोड़ और जो अपना एलपॉंट डी मैक्सिमम जो अपन दे सकते हैं वो होता है सिंप्ली सपोर्टेट केस में 20 केटी ओके यहाँ पे केटी की वैल्यू के वैल्यू डेपेंड करती है पीटी पे और f by s पे इसके लिए अपन देखेंगे कोड़ मैं लॉस अकोर्डिंग टू आइस 456 2000 क्लॉज 23.2.1 और साथ में इसका ग्राफ यूस होगा इसका ग्राफ यूस होगा यहां पर f s का formula दिया है f s equal to होता है 0.58 into f by into area of cross section of steel required अपन प्रोइड तो f s अपना आएगा 0.58 f Y था आपना 415 into F s required आया था अपना पेज नमबर लग देता हूं, पेज नमबर 38, ओके, AST रिक्वाइड जो आया था अपना, वो था, area of reinforcement required, check for CL enforcement, calculation of area, ये रिक्वाइड आया था 65.0 थे, 65. 651.03, AST प्रवाइड जो अपन निकल के आया था, फोर नमबर of 4 वार्स थी, और 16 mm डाय की, तो ये निकल के आया अपना, अपना निकल के आया है, 194.8, और percentage of steel थापना, pt equal to था अपना, 1.14, okay, 1.14%, okay, तो अब अपन निका लेंगे, kt की value, kt की value के लिए कार रहा है अपना ये, kt की value निकल के आयाएगी, अपने, kt की value यहां से आएगी, 1.14, 1.14 है परसेंटेज़ों की स्टील, intention, okay, 1.14, ये कहीं आएगा, यहां कहीं आएगा, 1.12 की लाइन ये है, 1., ये 1 की लाइन, 1.14, यहां कहीं आएगा, और fs था अपना, 1.94, fs था अपना, 1.94.8, तो fs आएगा, यहां कहीं, और ये आएगा, यहां कहीं आएगा, तो kt की value आएगा, अपनी, 0.8 और 0.12 के बीच में आएगी, तो ये 0.1. kt की value आएगा, इसका simple interpolation का रहेंगे, उसके बाद आएगी है, kt की value आपनी होगी, 1.13, इसके something आएगा, इसकी value, तो अपना L upon D, max, जो अपन पोवाइट करना था, वो होगा, 20 into 1.13, equal to होगा, 22.6, hence L upon D, max, is greater than L upon D, calculated, hence, okay, ये अपनी beam, deflection में safe है, और ये अपनी design, complete होती है, यहाँ पर अपन minimum reinforcement का formula भी लगा सकते हैं, कि maximum reinforcement किता देना है, वो minimum कितना देना है, वो भी लगा सकते हैं, additional check के लिए, तो उसके लिए भी आपन चेक कर लेते हैं, maximum reinforcement, ये होता है, 0.04, small b into capital D, according to IS code, IS 456, 2000, 0.04 into 200 into 350, sorry, 400, overall depth, maximum देना था अपन को, 3200 mm square, और अपनने provide करा है, ये रिक्वाइट था अपनना, और प्रोवाइट करा है अपनने, 800, 804.24 mm square, okay, hence okay, minimum reinforcement होता है, अपनना, जोपन को देना ही देना है, ये होता है, 0.87 b into D upon F pi, equal to, 146.74 mm square, तो अपनना जो AST आया है, 1.4672, इस से ज्यादा है, और, 3200 mm square से कम है, hence okay, ये अपनी simply supported beam की design, complete होती है, okay,